सीएम कविंदर गुप्ता हमारे साथ मौजूद हैं। कल BJP की बहुत ही अहम मीटिंग होने वाली है जिसमें Lok Sabha Election, यूएलबी इलेक्शन और पंचायत इलेक्शन पे भी चर्चा की जानी है। क्या कुछ इसमें रहेगा?
देखिए, इलेक्शन कोई छोटा हो या बड़ा, भारतीय जनता पार्टी उसको बड़े सीरियस तरीके से लेती है। पूरी नेटवर्किंग करके, पूरी प्लानिंग के साथ हम उसको देखते हैं। तो आने वाले Lok Sabha Election या जिस प्रकार से माननीय उपराज्यपाल जी ने आज ही ये बयान दिया है कि आने वाले समय में ओबीसी रिजर्वेशन के बाद ये लोकल बॉडीज़ और पंचायतों के इलेक्शन करवाए जाएंगे, तो उसी को लेकर के चर्चा भी होगी। हमारे केंद्रीय नेता, हमारे प्रभारी, सह प्रभारी भी आ रहे हैं और स्टेट के जो सभी कोर ग्रुप की लोग हैं वो भी इसमें रहेंगे। मुझे लगता है कि आने वाला जो समय है उसमें भारतीय जनता पार्टी Jammu Kashmir में बेहतर ढंग से अपने प्रदर्शन दिखा पाए, उस पर ही चर्चा होगी।
क्योंकि एलजी मनोज सिन्हा साहब ने भी ये कहा है कि यूएलबी और पंचायत इलेक्शन जल्द होंगे और आपकी जो कोर ग्रुप की मीटिंग्स हैं वो कल की मीटिंग बाकी मीटिंग से किस किस तरह से अलायदा है, किस तरह से काफ़ी अहम बन जाती है?
देखिए, जब स्वाभाविक बात है कि जब छोटा ग्रुप बैठता है तो उसमें ठीक प्रकार से सभी अपने अपने तरीके से स्ट्रेटजी बनाते हैं, तो ये उसी का एक हिस्सा है। और हम जिस प्रकार से कालिका धाम में बैठने वाले हैं तो डिस्टर्बेंस भी ना हो और ठीक प्रकार से बातचीत हो आए हो पाए और पूरा दिन सत्र अलग अलग से चलेंगे, अलग अलग तरह के विषयों को लेकर के किस तरह से चुनाव प्रबंधन करना है, किस तरह से सिलेक्शंस करनी है, किस तरह से पूरे अलग अलग लोकसभा पे किस प्रकार से किसकी ड्यूटीज लगेंगी, इसी प्रकार से सभी एक चीज़ें तय होंगी।
बहुत अहम मीटिंग जो है वो कल होने वाली है और इसमें जिस तरह से कहा कविंदर गुप्ता ने, जो स्ट्रेटजी है वो जो है वो फाइनल की जाएगी, किसकी ड्यूटी लगाई जाएगी, किस तरह से इलेक्शन में उतरना है और जो यूएलबी और पंचायत इलेक्शन की बात की गई है उसको किस तरह से उसकी तैयारी करनी है, इन सब बातों पे कल चर्चा होने वाली है। कैमरामैन आशु के साथ राजन वैद, News18 Jammu.
राजन का रुख करते हैं, इसी खबर पर ज्यादा जानकारियों के साथ जुड़ गए हैं। राजन, हाल ही में जिस तरह से बयान आया था कि बहुत जल्द लोकल बॉडीज के और पंचायत के चुनाव Jammu Kashmir में हो सकते हैं, इसी के मद्देनजर कल BJP की एक अहम बैठक होने वाली है और ये बैठक कितनी अहम है इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह हो गए, तरुण चुघ हो गए और तमाम बड़े चेहरे BJP के इस बैठक में शिरकत करने वाले हैं। राजन,
बिल्कुल आपने सही कहा कि ये काफ़ी अहम मीटिंग होने वाली है और इसकी संजीदगी यहीं से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जिस तरह से former deputy chief chief minister Kavinder Gupta ने बताया है कि ये BJP हेडक्वार्टर में होने वाली थी, लेकिन अब ये मीटिंग वहाँ नहीं होगी। कालका भवन जो रेलवे स्टेशन के पास है, वैष्णवी धाम के पास वहाँ ये मीटिंग होने वाली है। और ये मीटिंग इसलिए वहाँ होने वाली है कि सुबह से शाम तक ये मीटिंग्स जो हैं वो चलने वाली हैं, यानी कि एक के बाद एक मीटिंग जो है वो वहाँ पे होंगी और लगातार जो ये मीटिंग का सिलसिला है वो चलता रहेगा समूचा दिन।
हम्म।
और ये जो न केवल Lok Sabha Election बल्कि अब जिस तरह से एलजी मनोज सिन्हा का बयान आया है कि जो लोकल बॉडीज इलेक्शन है और पंचायत इलेक्शन है वो भी जल्द हो सकते हैं, उस पर भी चर्चा होगी, यानी कि किसकी ड्यूटी कहाँ लगाई जानी है और किस तरह से स्ट्रेटजी बनानी है, ये तमाम विषयों पे जो है फाइनल जो चर्चा है वो कल हो सकती है, क्योंकि अब Lok Sabha Election बस कुछ ही दूर है और इससे पहले BJP चाहती है कि एक फाइनल स्ट्रेटजी बना ली जाए ताकि बूथ लेवल पे किस तरह से पार्टी को मजबूत करना है।
हम्म। हम्म।
और जिस तरह से अभी प्राण प्रतिष्ठा का भी प्रोग्राम है और BJP ने जिस तरह से अपने Jammu Kashmir में एक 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 तरह से चलाया हुआ अपना कैंपेन चलाया हुआ है मंदिरों को साफ करने का, उसको भी किस तरह से आगे ले जाना है, उसके उसके तहत लोगों को किस तरह से मोबिलाइज करना है, क्योंकि इस वक्त क्योंकि कांग्रेस पार्टी का भी ये कहना है कि जो ये सब BJP की तरफ से जो ये मंदिरों को साफ करने की जो ये मोबिलाइज करने की कोशिश है लोगों को, ये सिर्फ इलेक्शन को देखकर है।
हम्म।
हालांकि BJP का मानना है कि ये अलग एक विषय है जो प्राण प्रतिष्ठा का है, लेकिन इलेक्शन में हम जब जाएंगे, हमने इतने काम किए हैं यहाँ पे Jammu Kashmir में, जो आईआईटी है, आईआईएम है, एम्स है, वो लगभग जो है वो बन के तैयार हो चुके हैं और लोगों तक जो हमने जो बेसिक एमिनिटीज़ हैं, जो जो चीज़ें हैं वो पहुंचाई हैं, वो उसके साथ साथ जो बॉर्डर पे इस वक्त सीज फायर है, हालांकि BJP का मानना है इक्का दुक्का घटनाएं जो हैं वो हो रही हैं, लेकिन Kashmir घाटी में काफ़ी तक काफ़ी हद तक वो कंटेन कर, कर पाने में आतंकवाद को कामयाब हो हो पाए हैं।
हम्म।
जो बॉर्डर के लोगों को पहले दिखते थी, जो पाकिस्तान की तरफ से गोले आते थे, वो अब बंद हो चुके हैं।
हम्म।
तो लोकसभा में जिस तरह से बड़े मुद्दे हैं, तीन सौ सत्तर जिस तरह से एब्रोगेट हुआ, उसके बाद जिस किस तरह से विकास हुआ है Jammu Kashmir में, किस तरह से नई गति जो है वो दी गई है विकास को, ये तमाम बातों पर चर्चा की जाएगी।
हम्म।
अपने संगठन को किस तरह से मजबूत करना है अब आने वाले कुछ महीनों में, इस बात पर चर्चा की जाएगी, क्योंकि तमाम जो कोर कोर कमेटी के जो मेंबर हैं BJP के Jammu Kashmir में, वो सब इस मीटिंग में शामिल होने वाले हैं।
हम्म।
और सब जब नेता जब शामिल होंगे तो जाहिर सी बात है सभी इलेक्शंस के ऊपर चर्चा होगी, किस तरह से किसको क्या ड्यूटी देनी है, किसको क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी देनी है, किस तरह से वो मोबिलाइज करेगा अपने इलाके में लोगों को, और जो जन जन तक जो जो आ, कल्याण योजनाएं हैं जो जो पीएम मोदी ने स्टार्ट की है, उनको किस तरह से लोगों तक पहुंचाना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्योंकि अभी हमने देखा कि कई कई जो है बूथ लेवल पे कई ऐसे कैंपेन जो है BJP ने शुरुआत की थी, जिसमें विश्वकर्मा स्कीम है, उज्ज्वला स्कीम है, उससे जो है लोगों को अवगत करवाया गया।
हम्म।
जिसमें छोटे जो रेहड़ी वाले हैं उनको दस हज़ार से पंद्रह हज़ार का जो लोन जो दिया जा रहा है। तो ये जो कैंपेनिंग है पिछले दिनों में काफ़ी तेज़ हुई है अब कल चर्चा जो है, फाइनल चर्चा ये की जाएगी कि किस, क्योंकि जवाबदेही तय करनी है तमाम नेताओं की कि अपने इलाके में आप जाएं और वहां पे आप किस तरह से सुपरवाइज करते हैं इसको, क्योंकि जवाबदेही जब जब जवाबदेही बड़े नेताओं की तय होगी तभी वो एक तरह से डिसेंट्रलाइज कर पाएंगे, नीचे जो है नीचे लेवल तक जो जितने भी कैंपेन है उसको किस तरह से दिशा देनी है वो तय कर पाएंगे।
हम्म। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल राजन, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि जवाबदेही तो तय करनी पड़ेगी, रणनीति बनानी पड़ेगी, लेकिन इस बीच एक बड़ा सवाल ये है कि जहां एक तरफ लोकसभा के चुनाव हैं और लोकसभा चुनावों के लिए मुद्दे बहुत हैं सरकार के पास गिनाने के लिए, केंद्र की योजनाएं हैं, अनुच्छेद 370 के बाद जो हालात बदले हैं वो हैं, फिर केंद्र सरकार किस तरह से Jammu Kashmir के लोगों के लिए उनके उत्थान के लिए काम कर रही है, तमाम बातें हैं। लेकिन यहाँ बात हो रही है लोकल बॉडीज के चुनावों की, बात हो रही है पंचायत के चुनावों की, तो इन दोनों चुनावों के जो मुद्दे हैं वो अपने आप में बिल्कुल अलग होते हैं। गांव के मुद्दे बिल्कुल अलग हैं, शहरों के मुद्दे बिल्कुल अलग हैं। तो ऐसे में कहीं ना कहीं एक पशुपेश पार्टी के बीच है कि किन मुद्दों को लेकर जनता के बीच जाया जाए, क्योंकि अगर लोकल बॉडीज और पंचायत और विधानसभा चुनावों का रुख करें तो वहां के लिए बिल्कुल जमीनी सतह से जुड़े हुए जो मुद्दे हैं उन पर विचार विमर्श किया जाना जरूरी होता है। और फिर अगर लोकसभा चुनाव के मुद्दे हैं तो फिर वो तो अलग ही है, जैसे कि मैंने पहले जिक्र किया।
बिल्कुल आपने सही बात कही कि लोकसभा जो चुनाव में जो मुद्दे होंगे वो अलग होंगे। अब यही मीटिंग में तय करे तय किया जाएगा कौन से ऐसे मुद्दे हैं जिसे लेकर हम जो लोकल बॉडीज और पंचायत इलेक्शन है उसमें जाएं, क्योंकि हाल ही में जब पंचायतों की जो पावर्स हैं वो ख़त्म की गई हैं और वो उसके बाद वहाँ से ही एक, एक मांग उठी है कि जल्द से जल्द जो है पंचायत इलेक्शन करवाए जाएँ।
हम्म। हम्म।
और ये मांग कल जो है विपक्षी नेता जो हैं उन्होंने भी उठाई है कि यहाँ पे अभी जो डेमोक्रेसी की बात की जाती है, थ्री टायर डेमोक्रेसी है, वो अभी नहीं दिखाई देती है Jammu Kashmir में, क्योंकि जो लोकल बॉडीज़ हैं वो भी कहीं ना कहीं भंग हो चुके हैं और पंचायतों की जो समय सीमा है वो भी ख़त्म हो चुकी है। तो ऐसे में ये कोशिश है, क्योंकि एलजी मनोज सिन्हा साहब ने जो ये बयान दिया है ये अपने आप में काफ़ी अहम है, क्योंकि लोकसभा चुनावों से पहले ये बयान देना कि यूएलबी और पंचायत इलेक्शन जल्दी हो सकते हैं Jammu Kashmir में, तो कई तरह की जो सियासी अटकलें हैं वो यहाँ पे तेज़ हो चुकी हैं और ये कयास लगाए गए हैं कि शायद ये जो इलेक्शन है वो लोकसभा के बाद या लोकसभा के साथ या ये जल्द इलेक्शन जो है Jammu Kashmir में देखने में आ सकते हैं, क्योंकि जो लोकल बॉडीज़ है उसके चलते भी जो यहाँ पे नालियों का, गलियों का जो काम होना है, क्योंकि बेसिक मुद्दे हैं पानी, बिजली, सड़कें, और ये जो मुद्दे हैं ये लोकल बॉडीज़ के साथ जुड़े हुए हैं।
हम्म। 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 बिल्कुल। हम्म।
गाँव में किस तरह से जो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम पहुँचानी है वो पंचों सरपंचों के माध्यम से पहुँचाई जाती हैं, लेकिन अब पंच पंच सरपंच ही चाहते हैं कि जो उनकी जो ताकतें हैं वो वापस दी जाएँ, यहाँ इलेक्शन करवाए जाएँ, ताकि वो जो लोगों का जो कामकाज है, जो पंत, जो पंक्ति में अंतिम व्यक्ति खड़ा हुआ है उस तक जो विकास पहुंचाने की बात की जाती है वो कहीं ना कहीं मुकम्मल हो पाए।
हम्म। हम्म हम्म।
जी।
बिल्कुल बिल्कुल राजन, और ये तो जग जाहिर है कि कोई भी चुनाव हो, चाहे यूएलबी का चुनाव हो, चाहे पंचायत का, चाहे विधानसभा का, चाहे उपचुनाव हो या फिर चाहे विधानसभा चुनाव हो, BJP किसी भी चुनाव को हल्के में नहीं लेती है। और ये इसी से स्पष्ट होता है कि जिस लेवल की मीटिंग कल BJP की होने वाली है, हालांकि क्या कुछ इस बैठक में तय किया जाएगा, क्या कुछ इस बैठक से निकलकर सामने आएगा, देखना काफी महत्वपूर्ण रहेगा। राजन, हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम जानकारियों के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।